स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल पर। आइए आज हम कक्षा 9वीं कृति विषय के प्रश्नबैंक 2021-22 के लिए जारी की गई है उसके अध्याय 14 सांख्यिकी का अध्ययन करेंगे। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा जो जारी ब्लूप्रिंट है उसके आधार पर इस अध्याय में कुल अधिभार अंक 5 है, एक अंक का 2 प्रश्न तथा 3 अंक का एक प्रश्न परीक्षा में पूछा जाना है। तो किस प्रकार के प्रश्न हो सकते हैं, चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक 1 वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। यहाँ पे पहला प्रश्न है, संख्याओं 2 4 6 8 10 का समांतर माध्य होगा। तो इसका समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हमें 2 4 6 8 10 को योग करेंगे और अर्थात इसे लिख सकते हैं हम सभी प्रेक्षणों का योग बटे सभी प्रेक्षणों की कुल संख्या। तो कुल संख्या यहाँ पे 5 है, कुल 5 प्रेक्षण है, इनको जोड़ देते हैं तो 30 प्राप्त होता है। 30 में हम 5 का भाग देते हैं तो 6 बार ये कैंसिल हो जाता है। इसका मतलब ये है कि इसका जो आंसर है वह होगा 6। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। आंकड़े यहाँ पे 9 1 7 3 5 दिए गए, इनका माध्य ज्ञात करना। माध्य ज्ञात करने के लिए शर्त ये होती है कि इसे अवरोही या आरोही क्रम में लिखते हैं, अर्थात बढ़ते या घटते क्रम में। तो हम इसे बढ़ते क्रम में लिख लें तो यहाँ होगा 1 3 5 7 9, इस तरीके से यहाँ पे हमने लिख दिया। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि कुल 5 आंकड़े हैं, तो 5 आंकड़े हैं यानी विषम संख्या हो गई। तो 5 विषम संख्या है, इसमें हम 1 जोड़ देते हैं और उसमें 2 का भाग देते हैं और इसको लिखते हैं वह प्रेक्षण। और यहाँ पे देखते हैं छठवां छः बटा दो आ जाएगा, या इसे हम लिख सकते हैं तीसरा प्रेक्षण। अब तीसरा प्रेक्षण अर्थात यहाँ पे आप देख रहे हैं तीसरा प्रेक्षण है 5। तो इस तरीके से इसका जो आंसर होगा वह होगा the answer इसका, तो the answer है 5। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, जहाँ पे हमें आंकड़े दिए गए हैं और इनका बहुलक क्या होगा ये बताना है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं सबसे अधिक बारंबारता 14 की हो रही है। यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ पे 14 जो है 4 बार आया है, इसलिए इसका आंसर होगा आ 14। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथे नंबर का, जिसमें निम्नलिखित में से केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। तो ये केंद्रीय प्रवृत्ति की माप माध्यक, माध्य और बहुलक तो है किंतु मीटर नहीं है। तो इस प्रकार से ये थे विकल्प। अब चलिए रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं, जिसमें पहला प्रश्न है एक निश्चित उद्देश्य से एकत्रित किए गए तथ्यों या अंकों को खालिस्तान कहा जाता है, तो इसे हम आंकड़े कहते हैं। दूसरा, खालिस्तान अध्ययन का वह क्षेत्र है जिसमें आंकड़ों के प्रति प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण तथा विश्लेषण तथा निर्वचन पर विचार किया जाता है, तो इसका आंसर होगा सांख्यिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे प्रश्न क्रमांक 3, जिसमें सत्य एवं असत्य बताना है। तो पहला प्रश्न है यहाँ पे अधिकतम बारंबारता वाले प्रेक्षण को कहा जाता है बहुलक, तो ये बिल्कुल सत्य कथन है। इसके बाद दूसरा है माध्यक दिए गए प्रेक्षणों में वह मान होता है जो इसे ठीक ठीक दो भागों में विभक्त कर देता है, तो बिल्कुल सत्य कथन है। चौथा प्रश्न है जहाँ पे एक शब्द अथवा वाक्य में अंतर देखना है, तो इसमें पहला प्रश्न है प्रेक्षणों का माध्य ज्ञात करने के लिए निम्न के लिए सूत्र होगा सभी प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या। दूसरा प्रश्न है जब प्रेक्षणों की संख्या एन विषम होती है तब प्रेक्षणों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर माध्यक कौन से प्रेक्षण का मान होता है, तो यह होता है एन धन एक बटे दो वे पद का मान। चलिए माध्य किसे कहते हैं यह बताना है, तो सभी प्रेक्षणों के मानों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देने पर प्राप्त मान माध्य कहलाता है, तो ये इसकी परिभाषा होगी। प्रश्न क्रमांक 5 हम देख रहे हैं जहाँ पे 40 इंजीनियरों का उनके आवास स्थल से दूरियां निम्नलिखित है, तो दूरियां यहाँ पे दी गई हैं और इस हल करना है वो 0 से 5 लेकर, जिसमें 5 को शामिल नहीं करना है, अर्थात 0 से 4 तक हम गिनती करेंगे। इस प्रकार के प्रश्न को हल करने के लिए जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे 40 इंजीनियर हैं तो क्रम से आंकड़े दिए गए हैं 0 से 5, 5 से 10, 10 से 15, इस तरीके से हम इसमें वर्ग अंतराल ले लेते हैं और यहाँ पे मिलान चिन्ह हम टेली चिन्ह जिसे हम कहते हैं उसको देखते हैं। तो टेली चिन्ह किस प्रकार से बनाते हैं, शून्य से चार तक के अंकों को हम देखेंगे कितनी है, तो यहाँ पे तीन है, एक यहाँ पे ये पहला अंक है। इसी तरीके से हम ये दो को देख रहे हैं, इसी तरीके से यहाँ पे एक तीन और एक और यहाँ पे हम दो को देख रहे हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पे एक तीन देख रहे हैं, तो कुल पाँच अंक आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे टेली चिन्ह बनाने का तरीका यह है कि पाँच बार लिखना है, तो एक दो तीन चार और इस तरीके से यहाँ पे पाँचवीं लाइन खींच देते हैं तो ये पाँच कहलाती है। अब इसके बाद हम इस तरीके से यहाँ पे पाँच से दस को देखते हैं, तो पाँच और नौ तक की जो संख्याएं हैं वो यहाँ पे कैंसिल करते हैं और इनको गिन लेते हैं, तो कुल ग्यारह होंगी। इसी तरीके से दस से पंद्रह अर्थात चौदह तक के लेना है तो यहाँ पे टेली चिन्ह बना लेंगे हम, ग्यारह होंगे। इस तरीके से दस पंद्रह से बीस तक के पंद्रह को शामिल करते हुए उन्नीस तक लेना है तो यहाँ पे नौ अंक शामिल हैं। इसी तरीके से यहाँ पे बीस से पच्चीस में एक है और पच्चीस से तीस में एक तथा तीस से पैंतीस में दो हैं। इस तरीके से हम देखते हैं कि यहाँ पे इंजीनियरों की संख्या निकल के आ गई। कुल योग कर लेंगे हम, ये हमारा बारंबारता होगी जिसको हम एफ के द्वारा भी दर्शाते हैं, तो ये एफ आपके मिल गए हैं, बारंबारता या आवृत्ति इसे कहा जाता है। तो इसकी सारणी का अध्ययन यदि करते हैं तो ज़्यादातर इंजीनियरों के आवास कार्यस्थल से बीस किलोमीटर से दूरी से कम है और जो आ, कुछ इंजीनियरों के आवास के स्थल जो है बीस किलोमीटर दूरी से अधिक है। प्रश्न क्रमांक छः देखते हैं, जिसमें एक विद्यालय में नौवीं कक्षा में तीस विद्यार्थी द्वारा सौ अंकों में से प्राप्त किए गए आंकड़ों अंक पर अध्ययन करते हैं। इसमें यह अंक दिए गए हैं और शून्य से दस, जिसमें हमें दस शामिल नहीं करना है, इसका अंतराल लेते हुए आंकड़ों के वर्ग माप वाले एक वर्गीकृत बारंबारता बंटन सारणी बनाना है, जैसे कि अभी पूर्व के प्रश्न में किया कि हमने ऊपर के प्रश्न में देखा है। इसी प्रकार से हम यहाँ पे दस से लेकर बिल्कुल जो अंक दिए गए हैं उस सौ के अंदर के उसको हम यहाँ पे बारंबारता सारणी में अंकित करते हैं। तो इस तरीके से हम बना लेते हैं यहाँ पे दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ तक के। तो दस वाले हैं यहाँ पे एक है और बीस वाले बीस अंक तक के एक विद्यार्थी है। इस तरीके से छत्तीस अंक तक तीन विद्यार्थियों ने प्राप्त किया, चालीस अंक चार विद्यार्थियों ने प्राप्त किया है। हम टेली चिन्हों के द्वारा इसको बना सकते हैं। आपको जैसा कि पूर्व में बताया तो इस प्रकार की सारणी हम तैयार कर लेते हैं और यहाँ पे जो विद्यार्थियों की संख्या वो कुल तीस हो जाती है, तो ये सारणी हमें प्राप्त हो जाती है। प्रश्न क्रमांक सात को सरल करते हैं, जिसमें एक टीम ने फुटबॉल के दस मैचों में निम्नलिखित गोल किए और इसके आधार पर हम माध्य, माध्यक और बहुलक ज्ञात करेंगे। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे सबसे पहले हमें माध्य ज्ञात करना है इन आंकड़ों से, तो हम इन सभी आंकड़ों को यानी प्रेक्षणों को जोड़ लेते हैं या ऐसा लिखते हैं हम माध्य बराबर प्रेक्षणों के सभी मानों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या। तो सभी मानों को हम यहाँ पे लिख के जोड़ देते हैं और कुल कितने मान हैं तो यहाँ पे हम देख रहे हैं दस हैं, तो यहाँ पे टोटल आएगा इसका अट्ठाईस में दस का भाग दे दे तो दो दशमलव आठ हमें ये इसका माध्य प्राप्त हो जाता है। अब आइए हम प्रेक्षणों के आरोही क्रम में व्यवस्थित कर ले, क्योंकि हमें माध्यक ज्ञात करना है। माध्यक ज्ञात करने के लिए हम प्रेक्षणों को शून्य से स्टार्ट करते हुए आगे की संख्या बढ़ते क्रम में लिख देते हैं और यहाँ पे प्रेक्षणों की कुल संख्या चूंकि दस है तो ये एक सम संख्या है, इसको ध्यान रखना है। और सम संख्या के लिए सूत्र होता है एक बटा दो एन बटे दो व प्रेक्षण धन एन बटे दो धन एक। ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे एन धन एक बटे दो लिखा तो एन बटे दो धन एक वहाँ प्रेक्षण लिखना है। तो इस तरीके से ये हमारा जो सम आंकड़ों के लिए माध्यक ज्ञात करने का सूत्र हो गया। अब हम यहाँ पे एन का मान रख देते हैं। एन का मान 10 है और दस बटे दो अर्थात पांचवा प्रेक्षण होगा और इसी तरीके से छठवां प्रेक्षण अर्थात यहाँ पे पांचवा और छठवां प्रेक्षण कुल यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं कि दोनों तीन तीन ही हैं, तो यहाँ पे हम तीन तीन लिख के और दो का भाग दे देते हैं और यहाँ हमें जो प्रेक्षण प्राप्त होता है मध्यक का वह तीन होता है। अब आइए हम इसका बहुलक ज्ञात करते हैं तो सबसे अधिक बारंबारता आपको दिखाई दे रही है, आपको सबसे अधिक बारंबारता तीन की है, चार बार यहाँ पे आया है, इसका जो बहुलक है वह तीन है। आइए यहाँ पे प्रश्न क्रमांक आठ देखते हैं जिसमें हमें गणित के परीक्षार्थी परीक्षा विद्यार्थियों द्वारा लिए गए प्राप्तांक सौ में से निम्नलिखित अंक प्राप्त किए और इन आंकड़ों के माध्यम माध्य बहुलक ज्ञात करना हमें, तो इन सभी को पूर्व के प्रश्न के अनुसार भली भांति हम इसे सरल कर, तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे जो विद्यार्थी हैं उनके प्राप्त किए गए अंक ये हैं और चूंकि माध्य बराबर प्रेक्षणों के सभी मानों का योग होता है बटे प्रेक्षण कुल संख्या, तो सभी का योग कर दें और यहाँ पे लिख के उसमें पंद्रह का भाग दे दें। अब जब हम भाग देंगे तो देखते हैं हम कि इसको हल करने पर ये हमें प्राप्त हो जाता है आठ सौ बाईस बटे पंद्रह या चौवन दशमलव आठ। तो प्रेक्षणों का ये माध्य ज्ञात हो गया। अब आइए इसको हम आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें तो बढ़ते क्रम में लिखने पर आरोही क्रम में लिखेंगे तो ये आंकड़े इस तरीके से हो जाएंगे और कुल प्रेक्षण पंद्रह है। चूँकि पंद्रह विषम संख्या है तो पंद्रह विषम संख्या होने पर यहाँ पे जो माध्यक का सूत्र है वह n धन एक बटे दो वा प्रेक्षण होगा। तो n का मतलब है पंद्रह, पंद्रह धन एक बराबर सोलह, सोलह में दो का भाग दे देते हैं तो सोलह बटे दो अर्थात दो आठ बराबर ये कैंसिल हो जाता है आठ बार, और आठ बार कैंसिल होने पर यहाँ पे हम आठवां प्रेक्षण अर्थात यहाँ पे जो आठवां प्रेक्षण है वह हम देख रहे हैं कि बावन है। तो इस तरीके से इसका जो माध्यक है वह बावन होगा। अब आइए इसमें सबसे अधिक बारंबारता हम देखते हैं तो यहाँ पे तीन बार बारह बावन आ रहा है, तो सबसे अधिक बार आया है, इसका मतलब प्रेक्षण इसका बहुलक जो होगा वह होगा बावन। प्रश्न क्रमांक नौ की बात करें तो जिसमें हमें प्रेक्षण दिए गए हैं और इनको आरोही क्रम में व्यवस्थित किया गया। माध्यक तिरसठ है तो एक्स का मान ज्ञात करना, तो आंकड़े दिए गए हमें ज्ञात हैं, उसके आधार पर हमने आंकड़ों को व्यवस्थित लिखा ही है और इसके जो प्रेक्षण है कुल दस हैं और इस प्रकार से यहाँ पे दस सम संख्या होती है तो एन बटे दो धन एन धन एक बटे एन बटे दो धन एक पद का मान, अर्थात यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पांचवा और छठवां प्रेक्षण है तो पांचवा और छठवां प्रेक्षण क्रम से एक्स और एक्स धन दो है। यहाँ पे हम माध्यक का मान रखते हैं तिरसठ और एक बटे दो एक्स धन एक्स धन दो लिख देते हैं, एक्स और एक्स दो एक्स हो जाएगा और यहाँ पे दो को कॉमन करने पर कैंसिल हो जाएगा दो से, और इस तरीके से यहाँ पे तिरसठ बराबर एक्स धन एक प्राप्त होगा, एक का पक्षांतर कर दे तो एक्स बराबर यहाँ पर हमें प्राप्त हो जाता है बासठ। तो ये बासठ जो है एक्स का मान होगा। प्रश्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है जिसमें हम कह रहे हैं कि निम्नलिखित सारणी में फैक्ट्री में काम कर रहे साठ कर्मचारियों का जो माध्य वेतन है वो ज्ञात करना है, तो उनके वेतन क्रम से ये दिए गए हैं और उनके संख्या ये दी गई है। तो इस प्रकार से साठ कर्मचारियों के माध्य ज्ञात कर लेते हैं। जैसे कि हमने ऊपर प्रश्न में बताया कि यहाँ पे वेतन रुपयों में है और कर्मचारियों की कुल संख्या ये हमें ज्ञात है, और इसको हम यदि x ले लें और इसको हम f से डिनोट करें तो ये एफ एक्स हो जाएगा, और हम इनका आपस में गुणा करते चलें इनका तो तीस तीन हज़ार में साठ का गुणा किया तो अड़तालीस हज़ार होगा, और इस तरीके से ये गुणा करते जाएँ हम क्रम से तो ये हमारा इतना आ जाता है। और यहाँ पे जो टोटल योगफल आता है ये आता है तीन लाख पाँच हज़ार। तो इस तरीके से ये इसका योगफल आ गया। इन सभी का योग कर देंगे हम और सभी का योग करने के बाद एक सूत्र लिखेंगे जिसको हम कह रहे हैं सम ऑफ एफ एक्स बटे सम ऑफ एफ, और इसको सरल कर दें और सरल करने पर हम देखते हैं कि पाँच हज़ार तैंतीस दशमलव तीन तीन ये हमारा माध्य वेतन होगा।
तो ये था आपका सांख्यिकी के अंतर्गत अध्याय जिसको हमने सरल किया। और इसी प्रकार के कंटेंट को देखने के लिए आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी प्रकार के कंटेंट को देखने के लिए। धन्यवाद।